Domestic का opposite word kya hota है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Domestic का मतलब होता है घरेलू या अपने ही देश का। दो सेंस में आप opposite word इसके बना सकते हैं। एक तो जैसे कोई भी चीज़ आपके देश की है, आपकी घरेलू है, तो उसको हम Domestic कहते हैं, और जो किसी दूसरे देश की है या बाहर की है तो उसको हम Foreign या International कहते हैं। जैसे कि Domestic फ्लाइट होती हैं जो हमारे देश देश में घूमती हैं, और जो दूसरे देश में जाती हैं उन्हें हम International फ्लाइट्स कहते हैं। इसी तरीके से कोई मुद्दा हमारे देश का है तो उसको हम Domestic इश्यू कहते हैं, और जो मुद्दा पूरी दुनिया का है या दूसरे देशों से है उसको हम Foreign या International कहते हैं। तो एक तो Domestic का अपोजिट हो सकता है Foreign या International. दूसरा, जैसे हम जानवरों को कहते हैं कि ये घरेलू जानवर हैं, यानी कि इनको हम पालतू बना सकते हैं, पाल सकते हैं, जैसे गाय, भैंस, बकरी। इसी तरीके से कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो जंगली होते हैं, तो घरेलू का उल्टा जंगली भी होता है। तो जैसे जंगली बिल्ली होती है, जंगली शेर होता है, हिरण होते हैं, ये सब जो जानवर हैं इनको हम जंगली जानवर बोलते हैं। तो एक Domestic एनिमल्स होते हैं, दूसरे wild एनिमल्स होते हैं। इसी तरीके से कुछ घास जो है वो Domestic हो सकती है, यानी घर में आप उगा सकते हैं, खेती कर सकते हैं। इसी तरीके से कुछ घास जंगली होती है तो उसको हम wild कहते हैं। तो Domestic का opposite wild भी हो सकता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।